अगर आपसे पूछूं कि S T E P step का क्या मतलब है तो आपका जवाब होगा कदम या डेग। लेकिन जब step को हम रिलेटिव के साथ जोड़ते हैं, जैसे कि फादर, मदर, सिस्टर, ब्रदर, यानी step फादर, तो इसका मतलब कदम या डेग पिता नहीं होता, सौतेला पिता। step मदर सौतेली माँ, step सिस्टर सौतेली बहन, step ब्रदर सौतेला भाई, यानी step का सिंगल रूप से जो मतलब होता है ना, वो कदम या डेग होता है। लेकिन रिलेटिव्स के साथ step का मतलब है सौतेला, सौतेली, सौतेले। अगर मैं फिर आपसे पूछूं कि H A L F half और B L double O D blood, half blood का क्या मतलब है, तो हाफ मीन्स आधा और ब्लड मीन्स खून, आधा खून। लेकिन आधा खून को अगर रिलेट करेंगे ना हम सौतेले से, तो ये बिल्कुल फिक्स हो जाता है जाकर, क्योंकि आधा खून ही तो सौतेला होना होता है। तो सौतेले की इंग्लिश half blood भी होती है, यानी step फादर के बदले हम half blood फादर कह सकते हैं, step मदर के बदले half blood मदर कह सकते हैं, step सिस्टर के बदले half blood सिस्टर कह सकते हैं, step ब्रदर के से के बदले हम half blood ब्रदर भी कह सकते हैं। यानी हम कह सकते हैं कि step और half blood दोनों का मतलब सौतेला होता है। और अलग से इनको देखा जाए तो इनकी हिंदी कुछ बदली हुई अलग सी भी लगती है, जैसा कि step का मतलब कदम और half blood का मतलब आधा खून, और सौतेलेपन में आधा खून ही तो होता है, है ना। हो सकता है माँ कोई और हो, पिता वही हो, हो सकता है पिता कोई और हो, माँ है ना वही हो, तो ये सेंस आ जाता है। खैर।